हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं आलू से एकदम टेस्टी सा नाश्ता। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो आलू और ब्रेड से हम इस नाश्ते को बनाने वाले हैं। तो हम क्या करेंगे, एक कच्चे आलू को छील के ले लिया, इसे ग्रेट कर लेंगे। तो हमने बारीक जो ग्रेटर होता है उसी से हम ग्रेट कर रहे हैं इसको, क्योंकि हमें बारीक वाले लच्छे चाहिए। तो ये आप देखिए, बिल्कुल ऐसे ही हमें चाहिए। तो अब क्या करेंगे, हम इसे पूरे आलू को ग्रेट कर लेंगे। तो ये पूरा आलू हमने ग्रेट कर लिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक बाउल ले लेंगे और इसे आलू को इसमें डाल देंगे। तो बहुत ही जल्दी ये आलू लाल होने लग जाता है। अगर आप चाहें तो पानी में ही इसे ग्रेट करिएगा। उसके बाद पानी डाल के और दो चार पानी से इसे बढ़िया करके धो लेंगे। जितना भी स्टार्च है वो निकल जाएगा। और हमने छन्नी में रख लिया है तो इसका सारा पानी निकाल दिया है। तो एक बाउल में डाल देंगे। उसके बाद दो से तीन हरी मिर्ची इसमें डाल देंगे। और थोड़ा सा अदरक और लहसुन को हमने ग्रेट करके ले लिया था तो उसे डाल देंगे। थोड़ा साबुत जीरा डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच से कम ही है। आधी छोटी चम्मच सौंफ डाल लेंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और थोड़ा सा हम अजवाइन डाल लेंगे आधी छोटी चम्मच। उसके बाद नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। और थोड़ा सा हम चाट मसाला डाल रहे हैं, आधी छोटी चम्मच से कम ही है ये सारी चीज़ें। और थोड़ा सा गरम मसाला डाल लेंगे। थोड़ा हम काली मिर्ची का पाउडर डाल रहे हैं और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल लेंगे। तो उसके बाद हम थोड़ा कटा हुआ धनिया डाल लेंगे, बारीक कट किया हुआ। और उसके बाद इसे सारे ही मसालों को हम अच्छे से आलू में मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे करके बढ़िया सा मिक्स कर लेते हैं ताकि एक एक लच्छे पे बढ़िया सा ये मसाला लग जाए। और जितना भी इसमें पानी आलू छोड़ेंगे तो उतना पता चल जाएगा क्योंकि नमक भी डाल दिया हमने। तो आलू में काफ़ी सारा पानी हो जाता है, इसलिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये अच्छे से मिक्स कर दिया हमने। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, एक चम्मच हम सूजी ले रहे हैं तो एकदम बढ़िया क्रंची सा बनेगा हमारा जो नाश्ता है करारा सा सूजी से। उसके बाद ये हमने दो चम्मच बेसन लिया, सॉरी दो चम्मच हमने मैदा लिया है। तो आप चाहें तो इसमें गेहूँ का आटा डाल के या फिर आप बेसन भी डाल सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा, अगर आप मैदा ना डालना चाहें तो आप मैदा, मैदे से मत बनाइएगा, आप चावल का आटा भी इसमें डाल सकते हैं। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ऐसे करके, तो कोई भी गुठली ना रहे, इसलिए ऐसे करके थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए और इसको मिक्स कर लेंगे ऐसे करके।
तो पानी हम थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे, नहीं तो ये घोल जो है एकदम पतला हो जाएगा और इसमें गुठलियाँ भी रह जाएंगी जो हमने मैदा डाला है। तो ऐसे ही करके थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए ये बढ़िया सा हमने मिक्स कर दिया है। तो बिल्कुल ऐसे ही घोल हमें चाहिए। तो ये आप देखिए बढ़िया सा मिक्स हो गया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। इसमें सूजी है तो तब तक हम आगे का काम कर लेंगे। तो ये हमने चार पांच ब्रेड ले लिए हैं। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, एक एक ब्रेड लेंगे और चाकू ले लेंगे और इसके जो किनारियाँ हैं उसको हम कट कर लेंगे। तो ऐसे करके और सबकी किनारियों को हम हटा लेंगे। तो ये सारी किनारियाँ हमने हटा ली हैं। तो सारे ब्रेड को हम ऐसे ही कट कट कर लेंगे। तो ये सारी ब्रेड की हमने किनारियाँ हटा दी हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक ब्रेड को ले लेंगे और एक ब्रेड के हम चार पीस कर लेंगे। तो ऐसे करके आप चाहें तो दो पीस में भी इसको बना सकते हैं या फिर पूरे ही ब्रेड का भी आप बना सकते हैं। तो हम चार पीस इसके कर रहे हैं। तो ये आप देखिए ऐसे ही कट कर लेंगे सबको। तो ये सारे कट करके हमने तैयार कर दिए हैं। उसके बाद हमने जो बैटर बनाया है आलू का, तो उसको चेक कर लेते हैं। तो इसको थोड़ा सा और फेंट लेंगे, बढ़िया सा हो जाएगा क्योंकि इसमें सूजी भी हमने डाली है। तो एक एक पीस ब्रेड के लेंगे और उसको अच्छे से कोटिंग कर लेंगे ऐसे करके डाल के। और ये आप देखिए ऐसे करके, क्योंकि आलू है इसमें, तो ऐसे ही चलते हैं गैस की तरफ। तो इधर हमने तेल गरम करने रख दिया था। तो बढ़िया करके इसको सेट करके और ऐसे डाल देंगे। तो ये आप देखिए, तो पूरी ब्रेड को हम कवर कर लेंगे और इसे थोड़ी देर बनने देंगे। थोड़ा थोड़ा गरम तेल इसके ऊपर डाल देंगे। तो ऐसे ही करके और ऊपर से भी सीखते रहेंगे ये साथ के साथ। तो गैस को हम मीडियम पे ही रखेंगे, ना ज़्यादा कम करेंगे और ना ज़्यादा करेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे ही हम इसको बढ़िया सा करारा सा होने तक सेक लेंगे। तो अब ये एक साइड से थोड़ी सी होने लग गए हैं, तो इसको पलट लेते हैं। तो ये आप देखिए बढ़िया सा कलर आने लग गया है इसमें। तो ऐसे ही करके दो चार बार पलट लेंगे तो बढ़िया से करारे बन जाएंगे। तो ये आप देखिए फिर से एक बार पलट लेंगे। तो पाँच मिनट में ये नाश्ता बनके तैयार हो जाता है आलू ब्रेड का। और आलू उबालने की भी झंझट नहीं है। अगर आप अगर आपको ये नाश्ता खाना हो तो पाँच मिनट में बनके कच्चे आलू से ही तैयार हो जाता है। तो ये आप देखिए एकदम करारे से हो गए हैं। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो ऐसे करके हम छन्नी में ही इसे निकाल रहे हैं। जो भी तेल होगा तो वो कढ़ाई में ही गिर जाएगा। तो ऐसे ही करते हुए और जितने भी हमारे पास बचे हुए हैं वो भी हम ऐसे ही बना लेंगे।
तो कितने करारे से लग रहे हैं तो एकदम तैयार हो गया हमारा नाश्ता। तो अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएँ कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा और आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं तो वो ज़रूर बताइएगा। इसे सॉस और चटनी या फिर चाय के शौकीन हैं तो चाय के साथ खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा। Thank you.